Hello student, welcome back to my YouTube channel Arihant lecturer. Guys आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे क्लास 10th हिंदी का बिल्कुल वायरल पेपर। और अगर आप इस पूरे वीडियो को देख लेते तो मैं पूरे गारंटी के साथ कहता हूं कि आप ना 22 February को आग लगा कर आओगे। ये जो पेपर है बिल्कुल वायरल पेपर है और ये पेपर आपके बोर्ड एग्जाम में 22 February को देखने को मिलेगा और ये पेपर आप 22 February को देख कर जाओगे, ठीक है। और 22 February के एग्जाम देकर आओगे तो इसी पेपर को खोलकर आप मुझे thanks sir बोलोगे, क्योंकि ये पेपर बिल्कुल वायरल पेपर है। आप सिर्फ जाकर छाप कर चले आना, ठीक है। और आपको 70 में 70 नंबर आपका बिल्कुल पक्का हो जाएगा, क्योंकि ये पेपर बिल्कुल वायरल है। आपने अगर इस वीडियो पे क्लिक किया तो आप एक लकी इंसान हो। इस बार को हमें बोर्ड एग्जाम में अंठानवे परसेंट लाना है और ये अंठानवे परसेंट लाकर स्टेट लेवल में अपना रैंक हासिल करना है। इतना लाने से हमें कोई नहीं रोक सकता है। सिंपल मुझे कुछ भी नहीं करना है, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देख लेना, ठीक है। तो ये है 801 डीई का पेपर 2024 हिंदी, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में आएगा, ठीक है। सिंपल यहाँ पे अनुक्रमांक और नाम, ये होता है विषय का कोड, ये होता है पेपर का कोड, और ये है सिंपली निर्देश जिसे आप पढ़ना सिंपल, ठीक है। मैं पढ़कर आपका समय वेस्ट नहीं करूंगा। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको खंड अ मिलता है, जिसमें बहुविकल्पी टाइप के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ठीक है। ये 20 मार्क्स के बहुविकल्पी क्वेश्चन होंगे जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में आएंगे, ठीक है। और इसका आंसर आपको ओएमआर सीट पे देना है। इसके लिए बोर्ड आपको 1 घंटे का समय प्रोवाइड कराएगा, ठीक है। एक क्वेश्चन को हल करने के लिए आपको 3 मिनट का समय देना। तो पहला क्वेश्चन जो दे रखा है इसमें, गोदान के लेखक कौन है, ठीक है। गुलाब राय, मुंशी प्रेमचंद जी, जयशंकर प्रसाद, राजेंद्र यादव। तो देखो गोदान जो है ना, गोदान जो मुंशी प्रेमचंद जी की काफी प्रसिद्ध रचना है, तो ऑप्शन नंबर इसमें बी आपका करेक्ट हो गया, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कि निम्नलिखित में से भगवत शरण उपाध्याय की रचना कौन सी है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे भगवत शरण उपाध्याय की रचना प्रतिशोध है, भूले बिसरे चित्र है, आवारा मसीहा है कि ठूठा आम है, ठीक है। तो भगवत शरण उपाध्याय जी की प्रमुख रचना ठूठा आम इसमें से करेक्ट हो जाएगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देख लेते हैं कि लहरों के राजहंस, लहरों के राजहंस किस विधा पर आधारित रचना है? नाटक है, एकांकी है, कहानी है कि उपन्यास है, ठीक है। लहरों के राजहंस ये मोहन राकेश का काफी ज्यादा प्रसिद्ध रचना है, ठीक है। अब ये पूछ रखा कि नाटक है कि एकांकी की कहानी की उपन्यास है, तो यहाँ पे जो लहरों के राजहंस है ये नाटक है, ठीक है, मोहन राकेश जी का नाटक है। इसके बाद चौथा क्वेश्चन है कि जय और पराजय रचना के लेखक कौन है? मोहन राकेश, उपेंद्र नाथ अश्क, अज्ञेय जी की जयशंकर प्रसाद जी, ठीक है। तो यहाँ पे उपेंद्र नाथ जय और पराजय के लेखक, इनकी काफी प्रसिद्ध ये रचना है। पांचवा क्वेश्चन है कि राजेंद्र यादव की प्रतीक्षा किस विधा की रचना है? नाटक है, कहानी है कि निबंध है कि उपन्यास है, ठीक है। तो यहाँ पे जो राजेंद्र यादव की प्रतीक्षा है आपका, ये कहानी है, ये क्या है?
कहानी, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। छठवां क्वेश्चन की रीति काल के कवि हैं जगनिक, सूरदास, मतीराम की कबीरदास जी। यहाँ पे ये जो छठवां है मतीराम, ये रीतिकालीन कवि है, ठीक है। इसके बाद सातवां क्वेश्चन की रामचंद्रिका के लेखक हैं तुलसीदास जी, केशवदास जी, सूरदास जी की भूषण जी। तो रामचंद्रिका के जो लेखक है वो केशवदास जी हैं, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आठवां क्वेश्चन है कि छायावादी युग की प्रवृत्ति है यानी विशेषता क्या है? शोधक का विरोध, युद्धों का सजीव वर्णन, प्रकृति का मानवीकरण की भक्ति की प्रधानता, ठीक है। तो यहाँ पे आपकी ये प्रकृति का मानवीकरण ना छायावादी युग की मुख्य प्रवृत्ति थी। नौवां क्वेश्चन की महादेवी वर्मा की रचना है साकेत, प्रिय प्रवास, यामा की कामयानी, ठीक है। तो यहाँ पे जो यामा है ये किसका रचना है? महादेवी वर्मा जी की प्रमुख रचना है। इसके बाद ये तो जयशंकर का है, ठीक है। दसवां क्वेश्चन की खुशबू के शिलालेख किस युग की रचना है? छायावादी युग की, प्रगतिवादी युग की, भारतेंदु युग की, नई कविता युग की, ठीक है। तो ये आपकी नई कविता युग की है खुशबू के शिलालेख, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं इलेवन, नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है इलेवन नंबर कि करुण रस का स्थायी भाव है, ठीक है, हास्य है, शोक है कि उत्साह है कि यमक है, ठीक है। तो आप देखो आपके सिलेबस में दो ही रस है, या तो करुण है या तो हास्य है, ठीक है, या तो हास्य आएगा या तो करुण आएगा। कभी कभी थोड़ा सा एग्जाम्पल दे देता है, उदाहरण दे देता है, उसमें से भी पहचानना रहता है। तो यहाँ पे करुण रस का स्थायी भाव आप जानते हो कि शोक होता है, ठीक है, और हास्य रस का स्थायी भाव हास्य होता है। यहाँ पे बारह नंबर क्वेश्चन की हरिपद कोमल कमल में पंक्ति में अलंकार कौन सा है? उत्प्रेक्षा अलंकार, रूपक अलंकार, उपमा अलंकार की यमक अलंकार, ठीक है। तो यहाँ पे आपका उपमा अलंकार है। यहाँ पे देखो किया क्या गया है कि कंपेयर किया गया है, तुलना हरि पद कोमल कमल से, यानी जो हरि का पद यानी पैर है वो कमल के समान कोमल है। यहाँ पे कंपेयर किया गया है, तुलना किया गया है। यहाँ पे क्या कौन सा आपका अलंकार होगा? पंक्ति में उपमा अलंकार होगा, ठीक है। इसके बाद तेरह नंबर क्वेश्चन की रोला के प्रत्येक चरण में मात्राएं होती हैं, ठीक है, सोलह सोलह की बीस बीस की चौबीस चौबीस की छब्बीस छब्बीस होती है, ठीक है। तो आपका जो रोला छंद होता है उसमें चौबीस चौबीस मात्राएं होती है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। चौदह नंबर क्वेश्चन की अभिमान शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है, मान है कि अभी है कि अप है कि अ है, ठीक है। तो अभिमान में अभी है, ठीक है। जैसे यहाँ पे अगर मैं उपकार लिखूं, ये उपकार, ठीक है, तो उप में उपकार में जो उपसर्ग है ये उप है, उप क्या हुआ एक तरह का उपसर्ग है, ठीक है। तो आपका यहाँ पर भी अभी में क्या उपसर्ग होगा, अभी, तो ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो जाएगा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन की तौ किस सर्वनाम शब्द का रूप है, अस्मद का, युष्मद का, तद का कि पद का, ठीक है। यहाँ पे जो तर तौ है, ठीक है, ये तौ सर्वनाम जो है ना ये आपका इसमें से ये युष्मद का होगा, ठीक है, ये युष्मद का है।
इसके बाद सोलह नंबर क्वेश्चन की माता पिता में समास है, द्विगु है, द्वंद्व है, तत्पुरुष है, बेभाव समास है, ठीक है। तो यहाँ पे माता और पिता, ये छोटा सा हमने कहा कि जब भी डैश लग जाए तो वहां पे जब भी होगा द्वंद्व समास होगा। अगर ये डैश न लगाकर इस तरह से लिख देता माता और पिता, ठीक है, माता और पिता में कौन सा समास है, तो यहाँ पे तो भी द्वंद्व होगा, ठीक है। द्विगु जो होता है ये संख्यावाचक होता है, जैसे चौराहा हो गया, पंचमुखी हो गया, तो इसमें द्विगु होता है। लेकिन यहाँ पे आपके सिलेबस में दो ही, एक द्वंद्व है या द्विगु है, ठीक है, या तो द्वंद्व आएगा या तो द्विगु आएगा। तो यहाँ पे माता और पिता में कौन सा समास हो जाएगा, द्वंद्व। इसके बाद नेक्स्ट सत्रह नंबर क्वेश्चन है, कमल का पर्यायवाची है, नीर है, नहीं नलीन है, नीरद है कि नीरधि है, ठीक है। तो कमल का जो पर्यायवाची है वो नलीन है। इसके बाद अट्ठारह नंबर क्वेश्चन की जब मधु भाषण दे रही थी तब पिताजी के मित्र वहां आ निकले, वाक्य है सरल वाक्य, मिश्र वाक्य, संयुक्त वाक्य, उपवाक्य, ठीक है। तो यहाँ पे आपका मिश्र वाक्य बनेगा क्योंकि जब मधु भाषण दे रही थी तब उसके पिताजी के मित्र का वहां आगमन हुआ, यानी कई लोग यहाँ पे मिल गए, तो ये वाक्य जो बन गया ये मिश्र वाक्य बन गया। उन्नीस नंबर क्वेश्चन की कर्मवाच्य के विषय में सही नहीं है, ठीक है, यानी कर्मवाच्य के विषय में क्या सही नहीं है हमसे पूछ रखा है। तो देखो इसमें कर्ता सदैव प्रथमा विभक्ति का होता है, कर्मवाच्य में जो कर्ता होता है वो सदैव प्रथमा विभक्ति का होता है, यानी ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। बीसवां क्वेश्चन की सर्वनाम पदों के परिचय में बत, बताया जाता है, ठीक है, सर्वनाम पदों के परिचय में क्या बताया जाता है ये हमसे पूछ रखा है। देखो भेद बताया जाता है, लिंग बताया जाता है, वचन बताया जाता है, कारक बताया जाता है और पुरुष बताया जाता है कि कौन सा पुरुष है, यानी ऑप्शन नंबर ए ही आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद यहां से आता है खंड ब। खंड ब में दे रखा है वर्णनात्मक टाइप के प्रश्न, डिस्क्रिप्टिव टाइप के क्वेश्चन, और यहां से आपको 50 मार्क्स इंस्टेंटली प्राप्त करने हैं, ठीक है। और यहां से ये, ये, ये जो होता है ये गद्यांश आता है, ये छह मार्क्स का आपके बोर्ड एग्जाम में आता है, और यहाँ से बच्चे केवल चार नंबर पांच नंबर ही ला पाते हैं। क्या गलती करते हैं, कहाँ से नंबर कटते हैं, कैसे लिखना चाहिए, लिखने का सही तरीका क्या होता है, ठीक है, टीचर खुश कैसे होते हैं, ये सब चीजें हम देखेंगे। सबसे पहले तो आप में दो ठो गद्यांश देगा, ठीक है, एक ये गद्यांश एक अथवा करके देता है, आपको जो अच्छे से आता हो उसी को हल करना है, जिसके पाठ और लेखक का नाम हो पता हो उसे ही हल करना है, ठीक है। देखा कि निम्नलिखित गद्यांश पर आधारित दिए गए तीन प्रश्नों के उत्तर हमें देना है। पहला क्वेश्चन आपसे पूछ रखा है कि उपयुक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। संदर्भ लिखने के लिए दो चीजों का पता होना अति आवश्यक है, पाठ और पाठ के लेखक का नाम, ठीक है। अगर ये दो चीजें नहीं पता है तो हम दो नंबर कैसे लाएंगे, आप बताओ। तो यहाँ पे जो पाठ है ये मित्रता नामक पाठ से लिया गया है और इसके जो लेखक है ये तो आप आंख बंद करके बता दोगे, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी, ठीक है। तो ये रामचंद्र शुक्ल जी की मित्रता रचना है। ये दो चीजें हमें पता होगी, हम संदर्भ इंस्टेंटली लिख लेंगे। लिखने के लिए संदर्भ क्या करना पड़ेगा, देखो आइए आंसर शीट पे देख लेते हैं कि यहाँ पे सबसे पहले आपको खंड ब डालना है, क्योंकि ये जो है ना ये खंड ब के अंतर्गत लिया गया है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले देखो ये है खंड ब वर्णनात्मक प्रश्न, ठीक है। तो हम यहाँ पे डालेंगे खंड ब। खंड ब में कैसा प्रश्न है, वर्णनात्मक टाइप के प्रश्न, प्रश्नोत्तर संख्या 21। अब यहाँ पे शुरुआत के एक से दो अक्षर लेंगे और लास्ट के एक से दो अक्षर लेंगे। जैसे यहाँ पे उच्च और महान कार्यों में, तो यहाँ पे लिख देंगे उच्च और महान डैश डैश, लास्ट में क्या है, धोखा न होगा, तो यहाँ पे लिख देंगे धोखा न होगा, ठीक है। इसके बाद पहले नंबर पे हमें इसमें पूछ रखा है उपयुक्त गद्यांश का संदर्भ लिखने के लिए, तो संदर्भ देखो हम कैसे लिखेंगे। यहाँ पहले नंबर पे डालेंगे संदर्भ, प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के गद्य खंड में संकलित मित्रता नामक पाठ से लिया गया है। इस पाठ के जो लेखक है वो आचार्य रामचंद्र जी शुक्ल जी हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपको पूरी की पूरी संदर्भ लिखना है। एंड नेक्स्ट इसके बाद इसमें देगा आपको यहाँ पे कि रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। व्याख्या किसकी करनी है, यहां से लेकर यहां तक शब्दों के नीचे एक रेखा खींचा गया इस तरह की, ठीक, इसी को हमें अपने शब्दों में लिखना है, ठीक है। जैसे उच्च, उच्च यानी काफी अच्छा काम, महान मतलब काफी अच्छा काम, ठीक है। कार्यों, कार्य इस प्रकार सहायता देना यानी सहयोग करना, ठीक है, उनकी हेल्प करना। देखो इसी को अपने शब्दों में लिखना होता है। देखो कैसे लिखना है। रेखांकित अंश की व्याख्या, प्रस्तुत पंक्ति में लेखक लेखक कहता है कि एक सच्चा मित्र अपने मित्र की अच्छे और महान कार्यों को करने में इस प्रकार से सहायता करता है कि वो साहस और दृढ़ संकल्प के बल पर अपने से भी अधिक कार्य यानी अपने सामर्थ्य से भी अधिक कार्य कर जाता है। ऐसा कार्य वही व्यक्ति कर सकता है जिसका मन शक्तिशाली हो और जो स्वभाव का दृढ़ निश्चय हो, ठीक है, दृढ़ निश्चयी हो, वही कर सकता है। इसके बाद एक क्वेश्चन पूछता है इसमें, देखो हमें किस प्रकार के मित्र को महत्व देना चाहिए, इसका क्वेश्चन का आंसर आपको इसी में से मिलता है, ठीक है। यहाँ पे देखो जिस तरह सुग्रीव ने राम का पल्ला पकड़ा था, मित्र हो तो प्रतिष्ठित हो, शुद्ध हृदय के हो, मृदुल और पुरुषार्थी हो, ठीक है। ऐसे मित्र को हमें क्या महत्व देना चाहिए, देखते हैं इसका आंसर। यहाँ पे देखेंगे तीसरा, मित्र ऐसा हो यानी मित्र ऐसा उसको सम्मान देना चाहिए जिसका समाज में सम्मान हो, जो सत्य में निष्ठा रखने वाला हो, निष्कपट हो, सभ्य हो, परिश्रमी एवं सत्यनिष्ठा हो एवं एक अच्छे मित्र का उसमें गुण भी हो, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से तो मुझे छह नंबर मिल गया। इसके बाद यहाँ पे आता आपको अथवा क्वेश्चन, ठीक है। अथवा में दे रखा कि आज मनुष्य के हाथ हाथों में अद्भुत और अतुल शक्ति, जो विज्ञान है, आज विज्ञान मनुष्य के हाथों में अद्भुत और अतुल शक्ति दे रहा है, उसका उपयोग एक व्यक्ति और समूह के उत्कर्ष और दूसरे व्यक्ति और समूह को गिराने में होता है, ठीक है। इसमें भी आपको संदर्भ पूछेगा, संदर्भ के लिए हमने बताया पाठ और लेखक का नाम पता होगा तभी हम इसको लिखकर छह नंबर ला पाएंगे, ठीक है। ये जो पाठ है ये भारतीय संस्कृति नामक पाठ से लिया गया है आपके, ठीक है। और इसके लेखक तो आप जान ही रहे हो कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी हैं। इसके लेखक जो है वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी, इसे आप तैयार कर लेना।
ठीक है, रेखांकित अंश की व्याख्या करना, यहां से लेकर यहां तक की हमें अपने शब्दों में व्याख्या करना है। विज्ञान का उपयोग किस प्रकार किया जा रहा है ये हमसे इसमें इसी में से इसका आंसर मिल जाएगा। इसके बाद 22 नंबर क्वेश्चन हमसे बोलता है कि निम्नांकित पद्यांश पर आधारित दिए गए तीन प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ये भी आपके बोर्ड एग्जाम में छह ही मार्क्स का आता है। ठीक है, अब देखो इसका उत्तर कैसे देना। मानुष हो तो वही रसखानी बसो ब्रज गोकुल गांव के ग्वारन, जो पशु हो तो कहाँ बस मेरो चरो नित नंद की धेनु मझारन, पाहन हो तो वही गिरी को जो धरियो कर छत्र पुरंदर धारन, जो खग हो तो बसेरो करो मिली कालिंद कुल कदम की डारन। अब यहाँ पे देखो ये जो कह रहे हैं, कवि कहता है इसमें कि अगर मैं मनुष्य हूं तो रसखान, रसखान जी कहते हैं कि अगर मैं मनुष्य हूं तो बसो ब्रज गोकुल गांव की ग्वारन, तो मैं वही उसी गोकुल, गोकुल के गांव का व्यक्ति बनूं। जो पशु हो तो कहाँ बस मेरो, अगर मैं पशु बनता हूं तो उसमें मेरा कोई बस नहीं है, लेकिन चरो नित नंद की धेनु मझार, और जो श्री कृष्ण है इन्हीं की गायों जो चराते हैं उनके झुंड में ही मैं चरूं। यहाँ से जो पशु, यहाँ पे पाहन हो तो वही गिरी को, पहाड़ हूं तो वही गिरी का पहाड़ हूं जो धरियो कर छत पुरंदर धारण, जो श्री कृष्ण जी अपने उंगली पे उसे धारण किए हुए। जो खग हो तो बसेरो करो, अगर मैं पक्षी बनता हूं तो मैं बसेरा कहाँ पे करूं, मिली कालिंद कुल कदम की डारन। ठीक है, उसी कदम के डारन पे जहां श्री कृष्ण जी आकर बांसुरी को बजाया करते थे, रहा करते थे। उपयुक्त पद्यांश का हमें संदर्भ सबसे पहले लिखना। आंसर शीट पे देखते हैं कैसे लिखेंगे। यहाँ पे सबसे पहले हमें प्रश्नोत्तर संख्या 22 डाल लेनी है। पद है मानुष हो तो डैश डैश डारन। ठीक है, संदर्भ है कि प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के काव्य खंड में संकलित सवैये नामक पाठ से लिया गया है। इस पाठ की जो रचयिता है वो स्वयं रसखान जी हैं। अब यहाँ पे हमसे रेखांकित अंश की व्याख्या है, यहाँ से लेकर यहाँ से लेकर यहाँ तक हमें व्याख्या करनी है। देखो यहाँ पे लिख कह रहा है कि प्रस्तुत पंक्ति में कवि कहता है कि श्री कृष्ण के अनन्य भक्त कवि रसखान कहते हैं कि हे ईश्वर, यदि मैं अगले जन्म में मनुष्य बनूं तो मैं गोकुल में निवास करूं, यदि पशु बनूं और मेरे बस की बात हो तो मैं ब्रज के गोकुल में निवास करूं, यदि पशु बनूं और मेरा बस की बात हो तो मैं नित्य प्रति नंद के गायों के बीच चरा करूं। इसके बाद यहाँ पे तीसरे नंबर पे कहता है कि कालिंदी कूल कदम की डारन में कौन सा अलंकार है। ठीक है, तो यहाँ पे आपका अनुप्रास अलंकार होगा। कौन सा अलंकार होगा? अनुप्रास, क्योंकि जहां पे शब्दों की वर्णों की बार बार आवृत्ति होती है, जैसे यहाँ पे क क जैसे कनक कनक ते सौ गुनी मादकता अधिकाय वा जाए वा पाए बौराए जग वा खाए बौराए। ठीक है, और यहाँ पे जैसे पके पेड़ पर पका पपीता, पका पेड़ या पका पपीता, पके पेड़ को पकड़े पिंकू, पिंकू पकड़े पका पपीता, प प शब्द की आवृत्ति हुई तो यहाँ पे अनुप्रास अलंकार होगा, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पे कौन सा अलंकार हो जाएगा, क शब्द की बार बार आवृत्ति हुई है तो यहाँ पे अनुप्रास अलंकार होगा। अथवा अगर ये क्वेश्चन नहीं आता तो विषुवत रेखा का वासी जो जीता है नित हाफ हाफ कर रखता अनुराग अलौकिक वह भी अपनी मातृभूमि पर, ध्रुववासी जो हिम में तम में जी लेता है काप काप कर वह भी अपनी मातृभूमि पर कर देता है प्राण निछावर, ठीक है। उपयुक्त पद्यांश का हमें संदर्भ लिखना है एंड इसके बाद रेखांकित अंश की व्याख्या करना, विषुवत रेखा का वासी कैसे जीता है, ठीक है। तो देखो जो विषुवत रेखा का वासी होता है वो हाफ हाफ कर जीता है, ठीक है, और हिम में तम में जी लेता है काप काप कर, ठीक है, और हिमालय यानी बर्फ के समय में तम में भी ताप में भी वो जी लेता है काप काप कर, ठीक है। इस तरह से वो जीता है हाफ हाफ कर और काप काप कर दोनों जीता है विषुवत रेखा का वासी। यहाँ पे पद्यांश का संदर्भ लिखने के लिए हमने बताया कि पाठ का नाम पता होना चाहिए और इसके जो कवि हैं उनका नाम पता होना चाहिए, तभी तो हम इसकी व्याख्या कर पाएंगे, ठीक है, संदर्भ लिख पाएंगे। तो ये जो आपके पाठ से लिया गया है ये स्वदेश प्रेम से राम नरेश त्रिपाठी जी जी इसके लेखक है। तो यहाँ पे लिख देंगे पाठ का नाम है स्वदेश प्रेम और इसके लेखक है राम नरेश त्रिपाठी जी, ठीक है। तो इस चीज से हमें क्लियर हो गया, रेखांकित अंश की व्याख्या यहाँ पे करना है। तो सिंपल है कि ध्रुववासी जो हिम में यानी बर्फीले में भी, तम में, ताप में भी यानी गर्मी में भी जी लेता है काप काप कर, ठीक है, यानी कि ठिठुर ठिठुर कर अपनी रातों को दिनों को काट लेता है, वो भी अपनी मातृभूमि पर, वो भी अपने जो जिस जमीन पर रहता है धरती माता के लिए कर देता है अपना प्राण को निछावर, यानी अपने प्राण को देने के लिए तत्पर रहता, निछावर कर देता है। इसके बाद तेईस नंबर क्वेश्चन की निम्नलिखित संस्कृत गद्यावतरणों में से किसी एक अवतरण का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए। दो नंबर संदर्भ लिखने का, तीन नंबर हिंदी में अनुवाद करने से यहाँ से टोटल आपका पांच मार्क्स मिलेंगे। अस्माकं संस्कृति सदा गतिशील वर्तते, ठीक है, हमारी जो संस्कृति है वो सदा गतिशील रहने वाली है। मानव जीवन संस्कृतुम ऐसा यथा समय नवा नवा विचारधारा स्वीकृति नवा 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 शक्ति च प्रापनोति, ठीक है। मानव जीवन संस्कृतम ऐसा, ठीक है, जो मानव जीवन की संस्कृति के लिए यह समय समय पर नई नई विचारधाराओं को बिना हठपूर्वक स्वीकार करती, नवा शक्ति च प्राप्त होती और एक युवा लोगों को नई शक्ति भी प्रदान करती। अत्र दुराग्रह नास्ति, बिना हट के यह युक्ति युक्तम कल्याणकारी लोगों के कल्याणकारी के लिए च तदत्त सहर्ष गृहीतम भवति, ठीक है। एतस्या गतिशील्या रहस्य मानव जीवन शाश्वत मूल्येषु निहितम यद यथा सतस्थ परिष्ठा सर्वभूतेषु संभाव विचारेषु औदार्यम आचरते दृढ़ता चेती। अब इसको कैसे लिखना, सबसे पहले हमें संदर्भ लिखने लिखना पड़ेगा दो नंबर के लिए एंड तीन नंबर के लिए अनुवाद करना पड़ेगा। आइए देखते हैं आंसर शीट। यहाँ पे हम संस्कृत गद्यांश करेंगे, प्रश्नोत्तर संख्या तेईस, संस्कृत गद्य, ठीक है। अस्माकं संस्कृति डैश डैश दृढ़ता चेती।
संदर्भ में लिखेंगे कि प्रस्तुत संस्कृत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड में संकलित भारतीय संस्कृति नामक पाठ से अवतरित है, यानी लिया गया। इसमें भारतीय संस्कृति के आदर्शों का वर्णन किया गया। हिंदी में अनुवाद लिखेंगे कि हमारी संस्कृति सदा गतिशील है। मानव जीवन को संस्कारित करने के लिए यह समय समय पर नई नई विचारधाराओं को स्वीकार करती है और शक्ति प्राप्त करती है। यह हठ नहीं करती, इसकी गतिशीलता का रहस्य मानव जीवन के सदा गतिशील रहने वाले आदर्शों को, जैसे कि सत्य की प्रतिष्ठा, सभी नेक्स्ट सभी प्राणियों में समभाव, विचारों में उदारता और आचरण में दृढ़ता निहित है। ठीक है, इसकी हमने व्याख्या कर दिया। इसके बाद अथवा अगर ये क्वेश्चन नहीं आता तो आप इसको भी हल कर सकते हो। वाराणसी सुविख्यात प्राचीन नगरी, वाराणसी जो है वो प्राचीन नगरी है, ये आपके वाराणसी नामक चैप्टर से लिया गया है, तो आप इसको सिंपली इसको भी तैयार कर लेना। ठीक, मैंने कई बार कई पेपर में इसे बताया हुआ है। 24 नंबर क्वेश्चन आता है कि दिए गए संस्कृत पद्यांशों में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए। 2 नंबर संदर्भ लिखने का, 3 नंबर हिंदी में अनुवाद करने का। तो इसको कैसे आपको अनुवाद करना है, ये चीजें हम देख लेते हैं। ठीक है, जैसे यहाँ पे सार्थ प्रोस्तो मित्रम भार्या मित्र गृह सतह आतुरस्य भीष्का मित्रम दानम मित्रम मरिष्यतम, यानी कि सबसे पहले हमें संदर्भ लिखना है संस्कृत पद सार्थ प्रोस्तो डैश डैश दानम मित्रम मरिष्यतम। प्रस्तुत संस्कृत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के संस्कृत पद्य खंड में संकलित जीवन सूत्राणी नामक पाठ से लिया गया है। हिंदी में अनुवाद धन परदेश में रहने वाले का मित्र है, यानी कि जो धन है वो परदेश में रहने वाले का मित्र वही होता है। पत्नी घर में रहने वाले की मित्र है। ठीक है, तो आपका भी कौन मित्र है? अगर स्टूडेंट की मित्र की बात करें तो स्टूडेंट का कौन मित्र होता है? ठीक है, वैद्य रोगी का मित्र है और दान मरने वाले का मित्र होता है। ठीक है, तो इसकी यही अनुवाद होगी हिंदी में कि परदेश में रहने वाले का मित्र धन होता है, घर में रहने वाले का मित्र पत्नी होती है। ठीक है, वैद्य का मित्र जो मित्र रोगी होता है और दान मित्र मरने वाले का मित्र दान होता है। ठीक है, इस तरह से भी आप लिख सकते हो। और स्टूडेंट का जो मित्र होता है वो कौन होता है, आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना, देखता हूँ कि आपके मित्र कौन है। ठीक है, इसके बाद ये तो हो गया, अब यहाँ तक तो हमने व्याख्या कर ली। अगर ये क्वेश्चन नहीं आता तो अथवा में आप इसको भी सॉल्व कर सकते हो। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सभी लोग सुखी हो। सर्वे संतु निरामय, सभी लोग निरोग रहे। सर्वे भद्राणी पश्यन्तु, सभी लोग, सभी जो भद्राणी सभी की कल्याण की कामना की गई है। माँ कश्चित दुख भाग भवेत्, कोई भी दुख का भागी ना बने। ठीक है, तो ये आपका, ये तो अब इसके लिए भी आपको संदर्भ लिखना पड़ेगा, इसके 2 नंबर मिलेगा। तो इसमें पाठ और यहाँ पे पाठ का केवल नाम आपको पता होना चाहिए। ठीक है, तो ये जो पाठ लिया गया आपके भारतीय संस्कृति नामक पाठ से लिया गया है, तो यहाँ पे हम लिख देंगे कि ये पाठ आपका भारतीय संस्कृति, कौन सी संस्कृति वाली है ये भारतीय संस्कृति, तो आपका एक गद्यांश में भी है, लेकिन ये जो भारतीय संस्कृति है, ठीक है, इसके यहाँ पर बिंदु रहेगा, भारतीय, भारतीय, ठीक है, भारतीय रहेगा, भारतीय संस्कृति।
नेक्स्ट देखते हैं, 24 के बाद आपका यहाँ पे 25 नंबर आता है, जो कि 3 नंबर का खंडकाव्य आता है। ये आपका डिस्ट्रिक्ट वाइज होता है, ठीक है। तो आप अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम बता देना, मैं बता दूंगा कि क्या पढ़ाया जाएगा, क्या आएगा, कैसे लिखना है, क्या लिखने का तरीका होता है। इसके बाद 26 नंबर क्वेश्चन आता है कि निम्नलिखित लेखकों में से किसी एक लेखक का जीवन परिचय दीजिए एवं उनकी एक प्रमुख रचना का नाम लिखिए। जयशंकर प्रसाद, राजेंद्र प्रसाद, भगवत शरण उपाध्याय। 3 नंबर जीवन परिचय लिखने का, 2 नंबर इनकी प्रमुख रचनाओं को उल्लेख करने के लिए। यहाँ से टोटल आपके 5 मार्क्स मिलेंगे। इसके लिए मैं एक डिटेल्स वीडियो बनाया है, ठीक है, 11 मिनट का वीडियो है, आप उसमें देख लेना जाकर। 5 सबसे इंपॉर्टेंट जीवन परिचय, उससे बाहर एक भी जीवन परिचय आपके बोर्ड एग्जाम में नहीं आना। सिंपली उसे तैयार कर लेना और आपका 10 नंबर बोर्ड एग्जाम में बिल्कुल पक्का हो जाएगा। ख नंबर है कि निम्नलिखित कवियों में से किसी कवि का जीवन परिचय दीजिए तथा उनकी प्रमुख किसी एक रचना का नाम लिखिए, ठीक है। इसके लिए भी आपको थ्री प्लस टू बराबर पांच मार्क्स होता है, ठीक है। तो यहाँ पे तुलसीदास, महादेवी वर्मा, सुमित्रा नंदन पंत, सुभद्रा कुमारी चौहान जी, इस दोनों को तैयार कर लेना आप जाकर वहां से। 27 नंबर की अपनी पाठ्य पुस्तक से कंठस्थ किया हुआ कोई एक श्लोक लिखे जो इस प्रश्न पत्र में ना आया हो, ठीक है। ये 2 नंबर मिलता है। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामय, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुर्भाग भवेत्, इसको तैयार कर लेना। और एक बंधन मरणम वापि जो वापि पराजय उभयत्र समो वीरः वीर भावो ही वीरता, इसको तैयार कर लेना। 2 तैयार कर लेना, एक आएगा, एक को लिख कर चले आना। इसके बाद 28 नंबर में कि अपने मित्र को परीक्षा में प्रथम स्थान प्राप्त करने पर उसे बधाई देते हुए एक प्रार्थना पत्र लिखिए, इसके लिए आपको 4 नंबर मिलते हैं। 5 सबसे इंपॉर्टेंट प्रार्थना पत्र की वीडियो हमारे चैनल पे अवेलेबल है, वहां से जाकर पांचों को तैयार कर लेना, उससे बाहर कुछ नहीं आएगा आपके बोर्ड एग्जाम में, ठीक है। अथवा रेलवे आरक्षण केंद्र पर आरक्षण क्लर्क द्वारा किए गए दुर्व्यवहार के लिए मुख्य अधिकारी यानी आरक्षण उत्तर रेलवे को शिकायती पत्र लिखिए, ठीक है। 29 नंबर क्वेश्चन की निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर संस्कृत में दीजिए। एक प्रश्न का उत्तर दोगे तो 1 नंबर, एक का दोगे तो 1 नंबर, यहाँ से टोटल आपके 2 मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपको देखो सबसे पहला क्वेश्चन चंद्रशेखर स्वनाम किम अकथयत, ठीक है। तो चंद्रशेखर स्वनाम आजाद इति अकथयत। इसके बाद है कि कुत मरणम मंगलम भवति, तो वाराणस्या मरणम मंगलम भवति। इसके बाद है कि भूमि गुरुत्वा किम अस्ति, यानी भूमि से महान कौन है, तो माता भूमि गुरुत्वा अस्ति। जो माता जी की हमारे स्थान है वो भूमि से भी महान है, ठीक है। इसलिए अपने माता जी का रिस्पेक्ट करो, उनकी बातों को मानो, उनके द्वारा जो भी चीजें कही जाएंगी वो कभी गलत नहीं कही जाएगी, हमेशा सत्य कही जाएंगी और आपके हित के लिए कही जाएंगी। इसलिए माता का सम्मान करो, माता सबसे महान है इस दुनिया में, ठीक है। तो माता भूमि गुरुत्वा अस्ति। इसके बाद है कि वीर केन पूज्येत, तो वीरः वीरेण पूज्येत, यानी वीर जो है वीरों के द्वारा ही पूजा जाता है, और जो कायर होता है वो किसके द्वारा पूजा जाता है, आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। इसके बाद 30वां क्वेश्चन है, ठीक है, कि निम्नलिखित विषयों में से किसी एक विषय पर निबंध लिखिए। इसके लिए आपको 7 मार्क्स के निबंध आएंगे।
जीवन में अनुशासन का महत्व, वृक्षारोपण, प्रदूषण की समस्या और समाधान, राष्ट्र प्रेम की भावना। टोटल आपको यहाँ से सात मार्क्स मिलेंगे और फाइव सबसे वायरल इंपॉर्टेंट निबंध की वीडियो चैनल पे अवेलेबल है, वहां से जाकर इसे तैयार कर लेना। एंड स्क्रीन में आपको मिल जाएगा, ठीक है, तो वहां से जाकर आप इसे तैयार कर लेना। एंड इसके साथ ही साथ मैं और भी हिंदी के पेपर कराऊंगा, उन सभी को तैयार करना पड़ेगा, तब आपको सत्तर में सत्तर नंबर आने से कोई नहीं रोक सकता, किसी का औकात नहीं है और आप एक पक्का टॉपर बनोगे, ठीक है। देखो हमारी अन्य सब्जेक्ट जो कमजोर है वो तो कमजोर है, लेकिन मैं हिंदी में सत्तर नंबर फोड़ सकता हूँ, सोशल साइंस में फोड़ सकता हूँ, आर्ट में फोड़ सकता हूँ। आज के इस वीडियो में बस इतना ही, लेता हूँ आपसे जुदा, मिलूंगा एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।